कहानी बीस, वृत्रासुर का वध। परोपकार ही परम धर्म है। विश्वरूप के पिता त्वष्टा श्रेष्ठ ब्राह्मण थे, किंतु उनकी माता दैत्य पुत्री थी। अतः विश्वरूप जब यज्ञ करते थे तो देवताओं और दैत्यों दोनों के नाम से आहुतियाँ दिया करते थे। इंद्र को जब इस रहस्य का पता चला तो उसके हृदय में विश्वरूप के प्रति घृणा पैदा हो उठी। यद्यपि विश्वरूप ने इंद्र की बड़ी भलाई की थी, किंतु फिर भी इंद्र ने विश्वरूप का मस्तक काट कर फेंक दिया। त्वष्टा के मन में बड़ा दुख पैदा हुआ। उन्होंने सोचा, मेरे पुत्र विश्वरूप ने तो इंद्र का बड़ा उपकार किया था, किंतु फिर भी उसने उसे काल के मुख में पहुँचा दिया। वो बड़ा अकृतज्ञ और अधम है। ऐसे कृतज्ञ और अधम का सर्वनाश होना ही चाहिए। त्वष्टा ने एक यज्ञ किया। उन्होंने अपने मंत्रों की शक्ति से यज्ञ कुंड से एक भयंकर दानव को उत्पन्न किया। वो दानव बड़ा विकट और बड़ा शूरवीर था। त्वष्टा ने उसका नामकरण किया वृत्रासुर। त्वष्टा के आदेश से वृत्रासुर ने देवलोक पर आक्रमण किया। देवताओं ने बड़ी वीरता के साथ वृत्रासुर का सामना किया, किंतु उसके शौर्य के समक्ष देवताओं की एक न चली। देवता युद्ध में पराजित होकर भाग गए। इंद्र सहित देवता वृत्रासुर के अत्याचारों की आग में जलने लगे। देवता जहाँ भी जाते थे, वृत्रासुर का अत्याचार अधिक बढ़ता जाता तो देवताओं सहित इंद्र नारायण की सेवा में उपस्थित हुए। इंद्र ने नारायण के गुणों का गान करके उन्हें वृत्रासुर के अत्याचारों की कहानी सुनाई और उनसे प्रार्थना की, प्रभु, आपको छोड़कर वृत्रासुर का वध कोई नहीं कर सकता। आपने सदा देवताओं की रक्षा की है। दया करके वृत्रासुर के अत्याचारों से भी देवताओं को बचाइए। नारायण ने प्रसन्न होकर कहा, देवराज, वृत्रासुर की मृत्यु महर्षि दधीचि की हड्डियों से बने हुए वज्र को छोड़कर और किसी चीज़ से नहीं हो सकती। महर्षि दधीचि बड़े परोपकारी और त्यागी हैं। आप उनके पास जाकर उन्हें देवताओं के दुखों की कहानी सुनाइए। वे अवश्य आप पर दया करेंगे और अपना शरीर त्याग कर अपनी हड्डियाँ आपको दे देंगे। नारायण की सलाह से इंद्र ने दधीचि के पास पहुंचकर उन्हें देवताओं के दुखों की कहानी सुनाई और उनसे प्रार्थना की कि वे देवताओं की भलाई के लिए अपने शरीर की हड्डियाँ प्रदान करें। महर्षि दधीचि ने इंद्र की प्रार्थना को सुनकर कहा, देवराज, हर एक प्राणी को अपना शरीर बड़ा प्रिय होता है। मनुष्य रुपया पैसा तो दे सकता है, किंतु अपना शरीर नहीं दे सकता। शरीर छोड़ने के समय बड़ी पीड़ा होती है। संसार में ऐसा कौन है जो दूसरों के लिए शरीर छोड़ने की पीड़ा को सहन कर सकेगा?
इंद्र ने निवेदन किया, मुनिश्रेष्ठ, आप जो कुछ कह रहे हैं वो सब सच है, किंतु आप महान त्यागी और महान परोपकारी हैं। हम देवताओं की शरण में हैं। कृपा करके हमारी रक्षा कीजिए। हमें वृत्रासुर के अत्याचारों की आग में जलने से बचाइए। इंद्र के दुख से भरे हुए निवेदन को सुनकर दधीची द्रवित हो उठे। उन्होंने प्रसन्न मुद्रा में कहा, मैं आपको निराश नहीं करूँगा। मैं अपने शरीर का त्याग कर रहा हूँ। आप मेरी अस्थियाँ ले लें। दधीची ने योग की शक्ति से अपने शरीर का त्याग कर दिया। इंद्र ने विश्वकर्मा के द्वारा दधीची की हड्डियों से वज्र का निर्माण कराया। जब वज्र बनकर तैयार हो गया तो इंद्र ने दानवों को युद्ध के लिए ललकारा। फलतः नर्मदा नदी के किनारे देवताओं और दानवों का घोर युद्ध हुआ। युद्ध में इंद्र को विजय प्राप्त हुई। वृत्रासुर इंद्र के हाथों वज्र के द्वारा मारा गया। युगों पूर्व ये घटना घटी थी। आज भी आकाश में बिजली के घोर गर्जन के रूप में हमें वज्र की कहानी सुनाई पड़ती है और सुनाई पड़ती है दधीची के त्याग और परोपकार की कहानी। जो लोग दूसरों की भलाई के लिए मरते हैं, वे कभी नहीं मरते, सदैव जीवित रहते हैं। कहानी बीस, वृत्रासुर का वध। समाप्त।